नमस्कार, मैं हूं रेनू भाटिया, newshubbharat में आपका स्वागत है। बिकरु काण्ड के दुर्दांत विकास दुबे के खात्मे के बाद अब विकास की पत्नी ऋचा दुबे पुलिस जांच की रडार में फंस चुकी हैं। ऋचा पर आरोप है कि बिकरु काण्ड को अंजाम देने के बाद सिम कार्ड के प्रयोग और दस्तावेजों से खिलवाड़ व गुमराह करने का आरोप तय किया गया है। साथ ही ऋचा पर यह भी आरोप है कि ऋचा को पूरे घटनाक्रम की जानकारी थी और वो विकास दुबे के काले कारनामों में भी शामिल थी। आपको बताते चलें कि बिकरू हत्याकांड के बाद विकास दुबे की पत्नी ऋचा दुबे को पुलिस ने क्लीन चिट देकर छोड़ दिया था, लेकिन एसआईटी की रिपोर्ट में हुए चौंकाने वाले खुलासे से ऋचा का बचना मुश्किल हो गया, क्योंकि एसआईटी की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि विकास दुबे की पत्नी ऋचा अपने रिश्तेदार और विकास के खास गुर्गे फर्जी आईडी से सिम लेते थे। विकास का परिवार फर्जी आईडी से लिए गए सिम का इस्तेमाल करता था। एसआईटी की सिफारिश पर कानपुर पुलिस ने ऋचा दुबे पर एफआईआर दर्ज कर दी है, जिसके बाद अब चर्चा है कि पति की मौत के बाद अंतिम संस्कार में शामिल होने आए ऋचा दुबे का आव भाव जिस तरह से झलक रहा था, तो लग रहा था कि विकास दुबे के बाद अब ऋचा दुबे के हाथों में कमान रहेगी, लेकिन एसआईटी की रिपोर्ट के बाद दर्ज हुई एफआईआर से ऋचा दुबे के लिए मुसीबत खड़ी हो गई है। अब देखना होगा क्या पुलिस ऋचा दुबे की गिरफ्तारी करती है या फिर जांच के दायरे में कार्रवाई को आगे बढ़ाती है।
बिकरू कांड की जांच के लिए शासन के द्वारा एक एसआईटी गठित की गई थी। उस एसआईटी की रिपोर्ट में जो संततियां थी उसके आधार पर एफआईआर दर्ज की गई हैं। इसमें एक एफआईआर फर्जी शपथ पत्र देने पर और तथ्यों को छिपा करके शस्त्र लाइसेंस लेने की दर्ज हुई है, जिसमें ऋचा दुबे जो विकास दुबे की पत्नी है और इनके अन्य परिवार के सदस्यों को उसमें नामित किया गया है। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे लोगों पर भी एफआईआर दर्ज की गई है जिन्होंने फर्जी नामों से सिम कार्ड ले रखे थे और उसका प्रयोग कर रहे थे।
Bureau report, news hub Bharat. देश विदेश की सबसे बड़ी और अहम खबरें देखने के लिए हमारे चैनल newshubbharat को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं।